नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम के ऑफिशियल चैनल में। सो, आज मैं आपके लेके आया हूं Hpssc द्वारा पूछे गए प्रीवियस एग्जाम से क्वेश्चन, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह की वीडियोस लाते रहते हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है। सो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तो शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, बिंदुसार ने अशोक को विद्रोही के दमन के लिए भेजा था। तो आपका ऑप्शन है स्वर्णगिरी, उज्जैन, तक्षशिला, मथुरा। तो बताइए इसका आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा option number C, Takshashila. Okay, Bindusara से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि बिंदुसार किस वंश से संबंधित था, तो आपका आंसर होगा मौर्य वंश। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए इसने किस संप्रदाय को अपनाया था, तो आपका आंसर होगा आजीवक संप्रदाय। ठीक है, और बिंदुसार किसका उत्तराधिकारी था, तो ये था आपका मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य का। ठीक है, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The Satavahana empire was founded by, Satavahana साम्राज्य स्थापित किया गया था। तो आपका ऑप्शन है कण्व वंश द्वारा, सिमुक द्वारा, गोपाल के द्वारा, दंतीदुर्ग के द्वारा। तो बताइए इसका आंसर क्या है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सिमुक के द्वारा। ठीक है, और यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर ए दिया है कण्व के द्वारा। तो कण्व वंश की स्थापना किसने की थी? कण्व वंश की स्थापना की थी वासुदेव ने। ठीक है, और यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी है गोपाल। तो गोपाल ने पाल वंश की स्थापना की थी। और ऑप्शन नंबर डी दिया आपको दंतीदुर्ग। तो दंतीदुर्ग ने की थी राष्ट्रकूट की स्थापना, राष्ट्रकूट वंश की स्थापना। तो आपको ये सब एडिशनल इंफॉर्मेशन याद रखनी है। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Lingaraj temple is located at, Lingaraj का मंदिर स्थित है। तो आपका ऑप्शन है भुवनेश्वर में, तंजौर में, मदुराई में, इनमें से कोई नहीं। तो बताइए इसका आंसर क्या है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, भुवनेश्वर में, और भुवनेश्वर उड़ीसा की कैपिटल है। ठीक है, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The battle of Haldighati was fought in, Haldighati का युद्ध लड़ा गया था। तो बताइए किस वर्ष में लड़ा गया था? तो यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर ए दिया है पंद्रह सौ छप्पन। तो पंद्रह सौ छप्पन में क्या हुआ था? पानीपत का दूसरा युद्ध लड़ा गया था और ये अकबर और हेमू के बीच लड़ा गया था। ठीक है, और यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर सी दिया है सतारह सौ सत्तावन। तो सतारह सौ सत्तावन में आपकी ऐतिहासिक प्लासी की लड़ाई हुई थी। ठीक है, और प्लासी की लड़ाई अंग्रेज और बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला के बीच हुई थी, जिसमें अंग्रेजों ने सिराजुद्दौला को हराया था। ठीक है, यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर सी दिया है सतारह सौ इकसठ। तो सतारह सौ इकसठ में पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई थी। ठीक है, और पानीपत की तीसरी लड़ाई किसके बीच हुई थी? तो पानीपत की तीसरी लड़ाई हुई थी अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच, जिसमें अहमद शाह अब्दाली ने मराठों को हराया था। ठीक है, तो हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था 1576 ईस्वी में। ठीक है, और ये किसके बीच हुआ था बताइए? तो ये युद्ध हुआ था अकबर और महाराणा प्रताप के बीच, जिसमें अकबर जीत गया था। ठीक है दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर जरूर करें। तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राजवंश के सुल्तानों का राज्यकाल सबसे लंबा था? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी तुगलक वंश। और तुगलक वंश का संस्थापक था ग्यासुद्दीन तुगलक। ओके, यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर ए दिया है खिलजी वंश। तो खिलजी वंश की स्थापना किसने की थी बताइए? तो इसका संस्थापक था जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। ठीक है, और यहाँ पे आपको ऑप्शन नंबर ए दिया है गुलाम वंश। तो गुलाम वंश की स्थापना की थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने, और कब की थी? तो ये की थी आपकी 1206 ईस्वी में। क्वेश्चन आपसे इस तरह भी पूछा जाता है कि गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक कौन था? तो आपका आंसर होगा इल्तुतमिश, और इल्तुतमिश को गुलामों का गुलाम भी कहा जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी दिया आपका लोधी वंश। तो लोधी वंश की स्थापना किसने की थी? तो लोधी वंश का संस्थापक था बहलोल लोधी, जिसे अकबर ने प्रथम पानीपत के युद्ध में हराया था और मुगल साम्राज्य की नींव रखी थी। ठीक है, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग का संयुक्त अधिवेशन 1916 में हुआ था। तो आपके ऑप्शन है लखनऊ, बेलगांव, सूरत, कराची। तो बताइए इसका आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए लखनऊ में। ठीक है, कहां पर? लखनऊ में। ठीक है, और यहां पे आपको ऑप्शन नंबर बी दिया है बेलगांव। तो बेलगांव अधिवेशन कब हुआ था? तो ये हुआ था आपका 1924 ईस्वी में। ठीक है, और ऑप्शन नंबर सी दिया है सूरत। तो ये काफी इंपॉर्टेंट अधिवेशन है, तो इसे कांग्रेस स्प्लिट, सूरत स्प्लिट के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इसमें कांग्रेस दो दलों में बट गई थी, एक थी गरम दल और दूसरी थी नरम दल। ठीक है, तो ये हुआ था आपका 1907 में। ठीक है, और ऑप्शन नंबर डी दिया है कराची अधिवेशन। तो कराची अधिवेशन कब हुआ था? तो ये हुआ था आपका 1931, और जिसकी अध्यक्षता वल्लभ भाई पटेल ने की थी। ठीक है, और ये किस लिए जाना जाता है? तो इसमें वल्लभ भाई पटेल द्वारा मौलिक अधिकारों की मांग की गई थी। ठीक है, आपसे क्वेश्चन इस तरह पूछा जाता है कि कौन सा अधिवेशन मौलिक अधिकारों की मांग से संबंधित है? तो आपका आंसर होगा 1931 कराची अधिवेशन। ओके, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which writ can be issued only against a government official? कौन सी रिट केवल किसी सरकारी अधिकारी के विरुद्ध जारी की जा सकती है? तो आपके ऑप्शन है बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, निषेधाज्ञा, उत्प्रेषण लेख। तो बताया इसका आंसर क्या है?
तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी परमादेश। अच्छा, मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए रिट कितने प्रकार की होती है। ठीक है, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग सामाजिक तथा आर्थिक लोकतंत्र को आश्वस्त करता है? तो आपका ऑप्शन है centre state relation, provision of emergency, directive principle of state policy, none of these. तो बताया इसका आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। ठीक है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। और ये किस भाग में दिए गए हैं? तो ये दिए गए आपके भाग चार में। ठीक है, आपसे क्वेश्चन इस तरह भी पूछा जाता है कि directive principle of state policy किस देश की देन है? तो आपका आंसर होगा आयरलैंड। ठीक है, और आपातकाल का प्रोविजन किस से किस आर्टिकल तक है? तो ये आपका तीन सौ बावन से तीन सौ साठ तक। तीन सौ बावन में आपके राष्ट्रीय आपातकाल और तीन सौ छप्पन में आपका राष्ट्रपति शासन और तीन सौ साठ में आपका वित्तीय आपातकाल। ठीक है, तो ये सब इंफॉर्मेशन याद रखनी है। ठीक है, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। संघ सरकार के राजपत्रित अधिकारी की नियुक्ति तथा बर्खास्तगी कौन करता है? तो आपका ऑप्शन है राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, नन ऑफ दीज। तो बताया इसका आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who presides the joint sitting of parliament? संसद की संयुक्त बैठक का संचालन कौन करता है? तो आपका ऑप्शन है राष्ट्रपति, लोकसभा के अध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति, इनमें से कोई नहीं। तो बताया इसका आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, लोकसभा के अध्यक्ष। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी है, तो आपका आंसर होगा पच्चीस वर्ष और राज्यसभा के लिए तीस वर्ष होती है। ठीक है, तो अब आता है हमारा ज्योग्राफी सेक्शन। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, how many days in one year on Mercury? बुध ग्रह पर वर्ष के कितने दिन हैं? तो बताया इसका आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अठासी दिन। और साथ ही में बुध सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह भी है और ये सूर्य के सबसे निकट है। ठीक है, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which device is used to measure humidity? कौन सी प्रयुक्ति का प्रयोग आर्द्रता मापन में किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए दिया आपको हाइड्रोमीटर, तो ये यूज किया जाता है आपका स्पेसिफिक ग्रेविटी को मापने के लिए। और ऑप्शन नंबर डी है एनिमोमीटर, तो एनिमो का मतलब होता है हवा, इसका आंसर होगा यानी वह उपकरण जो हवा की गति को मापता है उसे कहते हैं हम एनिमोमीटर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हाइग्रोमीटर, यानी हाइग्रोमीटर आर्द्रता मापन के लिए प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और पाकिस्तान की सीमा पर नदीमुख है। तो बताया इसका आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है option number B Sir Creek. Okay, और भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी लाइन है? वह है आपकी रेड क्लिफ लाइन। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सबसे ऊंचा शिखर है? Which of the following is the highest peak? तो आपके ऑप्शन है नंगा पर्वत, नंदा देवी, कुनलुन, कामेत। तो बताया इसका आंसर क्या है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए नंगा पर्वत। ओके, और यहां पे आपको ऑप्शन नंबर बी दिया है नंदा देवी। तो नंदा देवी उत्तराखंड की सबसे ऊंची चोटी है। ठीक है, अच्छा मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि नंगा पर्वत कौन सी रेंज में लोकेटेड है। ठीक है, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the joint river valley venture of India and Nepal is. Bharat और नेपाल की संयुक्त नदी घाटी साहस है। तो बताया इसका आंसर क्या है? इसका राइट आंसर होगा option number D Kosi. Okay, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the basis of determining dearness allowances to employees in India is. Bharat के कर्मचारियों के महंगाई भत्ते की गणना का आधार है। तो आपका ऑप्शन है राष्ट्रीय आय, जीवन स्तर, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, स्फीति की दर। तो बताया इसका आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है option number D inflation rate, स्फीति की दर। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the rate of interest is determined by. ब्याज की दर निर्धारित की जाती है। तो बताया इसका आंसर क्या है? इसका राइट आंसर होगा option number B Reserve Bank of India. तो मैंने आपको पहले बताया है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी 1935 में और इसका राष्ट्रीयकरण 1949 में किया गया था। इसका हेडक्वार्टर मुंबई में लोकेटेड है। ओके, तो ये थे दोस्तों मेरे आज के क्वेश्चन। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करना ना भूले और साथ ही में अपनी फीडबैक जरूर दे कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए हमें ज़रूर बताएं। सो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।